दोस्तो आज हम आपके लेकर आए हैं दाव आइस्टाइल फूला फूला आलोगी पराटी की जरीजी पिक खाने बहुत टेस्टी है और तो चली दोस्तो इसको बनाना सुरू करते हैं तो दोस्तो हम रखें सबस्पेले एक बड़ा बाल इसमें डालेंगे एक बाल आठा गोयम कर आठाये और इसमें म्याम को डाला किससे मिसको मिक्स करेंगे और इसमें हम थोड़ filter के प्छास इसका हम डो हुर में आ ले पैरतो हमें इसको टैट मत में है तो दोस्तो हमें इसका टाइट्टो लगा ले अब दालेंगे दोटेवले सुन के गरी पानी और इसको हम अच्छी से गूतेंगे हातों के साथा से इस तादीके से बिल्कुल हमें इसको लचीला बना लेना है तो इसको में लचीला कर लीगे स्वब्टेक दम इसका डो लवाका तयार कर लेगे तो अब दे शक्ते बिल्कुल हमें लचीला कर लेना है अब इसको हम अब दक्राइब कर 15 माट के लिए रख देंगे जिसाचे से बूल जाएगा अब आप लिया है बॉयल की हुए चार आलू जो नई वाले आलू आते वह हैं तो इसको में मैस कर लेना है ठंडे हो चुके हैं ठंडे होने के बाद ही मैस करेंगे नहीं तो गरम में करेंगे तो जो हमारा आलू का मसाला है तो गीला गीला हो जाता है तो अब इसको मैसर की सहाथा से मैस कर लेंगे आप आतों से भी कर सकते हैं इसकी बिल्कुर हमें इसको मैस कर लेना है इसमें गोट्लिय नहीं देनी चाहिए तो दुस्त कामने आलू को मैस कर लिए अब इसम डालेंगे एक चौताई अपने मन पसंद कर सकती है और डालें इसमें आज़ा जीरा इसको हमें ऐसी डाल दीना कच्छा इसका फ्लेवर वहती अच्छा आता है और डालें इसमें गरम अज़ा पाउडर यह चोटाइच मैं डालेंगें आम चुर पाउडर दोस्तों आप इसमें डालें चुटकी भरी और फिर हम इसको डालेंगे शरी दनिया पत्ती और कटी हुई तरी मिर्ची सी में दौने मिक्स से डाल देंगे और इसके बाद में आच्छे से आलू मसाला को मिक्स करेंगे सारे मसालों को आलूम में मिक्स कर लेंगे हम तो दोस्तों जो हमारी अंदर की श्टिपिंगे बबन का तयार हो गई है अब इसको हम साइड में रख देंगे तो जो हमने डो को लगा का तयार किया था उसको हमें 15-20 मिलट हो चुगी है तो अब इसको हम एक बार बार हातेली के साइटा से इसको इसमूद कर लेंगे तो दोस्तों आब हम डो में से लोई को काट लेंगे तो हम मेडियम साइच की लोई बनाने लेनी है और जो हमने उदर सुकांटा रखा है उस पर हम उससे लगा लेंगे आप दूस्तों बिलन की साइटा से हम इसको बिल लेंगे तो हमें थोड़ा ही बिलना जाद नहीं बिल लेंगे तो सिर्प हमें इतना ही बिलना है अब हम लेंगे अंदर की स्टेपिंग तो दोस्तों हमें जितनी हमने लूई लीटी उतनी हमें लेनी है और इस तारीके से हमें कर लेंगे इस तरीके से हमें इसको बंद करना है अब हम इसको सुखे हाटे में लागा लेंगे इस तरीके से हमें हाथों से कर लेना आते लिए कि साइट आज आजिए हुआ है हिए तो दूस्तों हमें इस तरीके से कर लिना फिर इसको हमें बिलना है घर wichtige है आतों से श्यादा आप अंस-टांधर रियां स यादा हम इसको प्रेय स्ने करेंगे नियो तो भी पाथ मिल लिकान इभी ले नहां क्यास्ट कि तो दोस्तो हमने इसको बहित लिया और अंगास पर तबार चला दिया था पहले से गरम हुए अच्छे से अफ़ वह इस पर हम इस पराठा डाल देंगे और इसको हम नीचे से स्यंक लेगे तब तो दोस्तो वो नीचे सिख रहा है तो हम दूसरा पनाटा बना का तयार कर लेगे जैसे हमें पहले बाला बना आया तो वैसे बना लेगे तो दोस्तो जो हमारा पराठा था वो नीचे सुप चुका है अब हम परसे नीचे से स्मेक लेंगे पलट कर और इसमें हम जो श्टपिंग भढ़ लेंगे अंदर की तो दोस्तों जो हमारा पराठा वो दौन तरफ से सेख चुका है अब इस पर हम लगाएंगे रफाइन डॉयल अब इसके यह गी भी लगा सकते तो इसको हम अच्छी से लगाएंगे और इसको हम पलट देंगे दूसरी तरफ भी हम इसमें लगा लेंगे दोस्तों मैं कैस के प्लेम को मीडियम रख देना है तो दोस्तों जो यह पराठा फट गया है इस तरीके से दबा लेंगे जिससे जो पराठा फूलेगा दोस्तों नीचे सिख चुका है इसको पलट देंगे तो आप दी सकते प्राठा कितना अच्छा है यह फूल द्रा है हमारा तो दोस्तों जो हमारा पराठा फूल नीचे से भी अच्छे सिख चुका है तो दोस्तों आप देश जकते हो तो जो हमारा प्राठा इसको भार निकाल लेंगे प्लेट पर अच्छा एकदम क्रस्पी सा बनाए फूला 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 तो दोस्तों जो हमने दूसरा वाला फूला रखा था उसको भी हम वेल तो दोस्तों जो यह प्राटा इसने जो आलो की श्टेपिंगे वो अंदर तक दिखाई दी रही है विल्कुल पदला से बनाए तो इसको हम फिर से तभी पर डाल देंगे और इसको भी हम उसी तरह तो दोस्तों जो हमारे पराटा यह दोन तरफ शिख चुका है तो इस पर भी हम ऑईल लगा देंगे तो दोस्तों आप यहां पर दे सकती है फुराटा मारा फूल रहा है अपने अपर तो इस तरी के से हम इसको आख लेंगे तो आप दी सकती है कि अच्छा तो दोस्तों यह दोन तरफ से चुका है अब इसको भी हम निकाल लेंगे तो दोस्तों हमारे फूले फूले क्रेस्पी सी प्राटे बनकर तैयार हो गया है काने बहुत ही टेस्टी है और में एक फाड़ कर भी दिखा रही है इस तरी के से बिलकुल इसकी जो लिए रहे बिल कर दोस्तों आप देख सकते बिलकुल अलग लेयर हो गई इसकी बटी टेस्टी है बिलकुल तीखा घटा तो दोस्तों वह दी टेस्टी बना एक तम चेट पटा तो वीडियो अच्छी लगिए तो वीडियो को लाएक चैनल पर नहीं को सच्टे पलेगा और फिर मिलते अग जज बंव कर दो कि बंव सकते अव में कर दोव सक्षब सूब जहत। बंगल